हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग? स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में Class 12 समाजशास्त्र के जितने भी स्टूडेंट हैं और 2024 बोर्ड एग्जाम में समाजशास्त्र का पेपर देने वाले हैं, तो आज का ये वीडियो उनके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 2024 में आपका समाजशास्त्र का पेपर किस तरह से आएगा। आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। जितने भी स्टूडेंट 2024 में समाजशास्त्र यानी sociology का पेपर देने वाले हैं, आज का ये वीडियो उनके लिए महाबाण साबित होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं और सारी चीज़ें हम समाजशास्त्र के पेपर से रिलेटेड पढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि भैया पूर्णांक कितना है। सभी को पता होगा पूर्णांक 100 नंबर का होता है समाजशास्त्र में। समय आपको पेपर का पता ही होगा, हाई स्कूल में आपने पेपर दिया होगा, तो समय वही रहता है 3 घंटा 15 मिनट। 3 घंटे आपको दिए जाते हैं पेपर को हल करने के लिए और 15 मिनट क्या दिए जाते हैं, ये देखिए 15 मिनट में आपको करना क्या रहता है कि जो आपका पेपर है उसको ध्यानपूर्वक आपको पढ़ना है। यहाँ पर आप निर्देश में देख सकते हैं कि प्रारंभ में जो 15 मिनट पर विद्यार्थियों को प्रश्न पत्र हेतु क्या है, प्रश्न जो पढ़ने हेतु निर्धारित होता है। नोट में आपका वही होता है कि सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। प्रश्नों के अंक उनके सम्मुख अंकित हैं, यानी जो भी प्रश्न आपका पूछा जाएगा उसके सामने उसका अंक निर्धारित होगा कि ये प्रश्न 1 नंबर का है, 6 नंबर का है, 10 नंबर का है, ये आपको याद रखना है। और इसमें जो आपका सारा रिलेटेड आ जाता है वो सारी चीज़ें आ जाती हैं कि 1 से 10 तक बहुविकल्पीय प्रश्न जो कि 1 नंबर का होता है। उसके बाद में 11 से 20 तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न जिनका प्रत्येक शब्द आपको लगभग 25 शब्दों में देना है। तो सारी चीज़ें हैं, आप इसको ध्यानपूर्वक वीडियो को रोक कर भी पढ़ सकते हैं। चलिए फिलहाल हम बात करते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न के बारे में, जो आपका बोर्ड एग्जाम में 10 क्वेश्चंस होते हैं, प्रत्येक क्वेश्चन आपका 1 नंबर का होता है। तो फिलहाल देखिए बहुविकल्पीय प्रश्न में सबसे पहला प्रश्न क्या पूछा गया है। देखिए सबसे पहला प्रश्न है कि राष्ट्रवाद के जन्म का कारण है। देखिए राष्ट्रवाद का जो जन्म का कारण है कौन सा है, इनमें से आपका 4 विकल्प है, चारों में से कोई एक राइट आंसर है यानी सही उत्तर है और 3 गलत है। तो जो राष्ट्रवाद के जन्म का कारण है यदि आपको पता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। देखिए इनमें से आपका का हो जाएगा, उपनिवेशवाद हो जाएगा राष्ट्रवाद के जन्म का कारण, ये आपको याद रखना है। उसके बाद में देखिए स्टूडेंट दूसरा प्रश्न हमारा क्या पूछा गया है। देखिए दूसरा प्रश्न है कि सन 2011, देखिए सन 2011 की जनगणना के आधार पर भारत की जो साक्षरता दर है वो कितनी है। जो भारत की वर्तमान समय में जो भारत की बात हो रही है, तो यहाँ पर जो 2011 की यानी जो 2011 अभी 2023 चल रहा है, तो 2011 की जनगणना के यहाँ पर आपको बताना है कि 2011 की जनगणना के आधार पर जो भारत की साक्षरता दर थी वो कितनी थी। तो इनमें से आपका भैया क्या हो जाएगा, इनमें से गा हो जाएगा आपका चौहत्तर पॉइंट फोर प्रतिशत, यानी कितना seventy four point zero four percent आपका हो जाएगा भारत की साक्षरता दर, वो भी 2011 की जनगणना के अनुसार।
तीसरा देखिए क्या है, ये देखिए तीसरा प्रश्न, भारत में आयु वर्ग संरचना को कितने भागों में विभाजित किया गया है? यदि कोई भी क्वेश्चन हमारा बहुविकल्पीय में गलत हो जाता है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं कि सर ये आपका क्वेश्चन जो आपने बताया है गलत है। उसको हम देखेंगे, सारे कमेंट्स को हम पढ़ते हैं, देखते हैं कि कौन सा क्वेश्चन गलत है, क्योंकि बुक में भी काफ़ी क्वेश्चंस गलत देकर आते हैं, यानी क्वेश्चन तो सही रहता है लेकिन उसका जो आंसर होता है वो गलत हो जाता है। तो तीसरा जो प्रश्न है कि भारत में जो आयु वर्ग संरचना को कितने भागों में क्या है विभाजित किया गया है, कितने भागों में विभाजित किया गया, तो हमारे जो अनुसार जो राइट आंसर हो जाएगा वो खा हो जाएगा, यानी तीन भागों में। पहला आपका हो जाएगा क्या है, बाल आयु, दूसरा है आपका क्या है, दूसरा पहला बाल आयु, दूसरा आपका युवा आयु, उसके बाद में वृद्ध आयु। तो ये सारी सी रहती हैं जो आयु वर्ग संरचना को विभाजित करती हैं। खा आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि तीन भागों में, हमने तीनों भागों में बता दिया कि बाल आयु, युवा और वृद्धा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है हमारा। चौथा प्रश्न देखिए स्टूडेंट, देखिए कि निम्न में से कौन सामाजिक संस्था का उदाहरण नहीं है। यहाँ पर आप देखिए समाजशास्त्र का ये प्रश्न है कि सामाजिक संस्था का उदाहरण नहीं है, कौन सा नहीं है। बोर्ड एग्जाम में सेम आपका इसी तरह का से पेपर पूछा जाता है, यानी यही स्ट्रैटेजी रहती है और सारे क्वेश्चन इसी तरीके से पूछे जाते हैं। जैसे दस क्वेश्चन आपका बहुविकल्पीय रहता है, उसके बाद में आ जाता है अति लघु उत्तरीय, फिर लघु उत्तरीय, फिर विस्तृत उत्तरीय, तो इसी तरीके से आपका रहता है। ये ऑफिशियल पेपर है आपका यूपी बोर्ड के द्वारा, जो माध्यमिक शिक्षा परिषद है उन्हीं के द्वारा ये सारी चीज़ें आपकी, मतलब ये सारी चीज़ें ऑफिशियल लागू है, ताकि आपका एक अनुमान लग सके कि किस तरह से बोर्ड में पेपर आते हैं। तो जो चौथा है, इसमें से जो सामाजिक संस्था का उदाहरण नहीं है, इनमें से आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, इनमें से आपका सम समूह हो जाएगा, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। पांचवा प्रश्न देखिए, अन्यथा सक्षम वर्ग की विषमता एवं बहिष्कार के लिए जिम्मेदार है। जो विषमता एवं बहिष्कार के लिए जिम्मेदार है ये कौन सा है? चार है, इनमें से चार विकल्प हैं। देखिए बोर्ड एग्जाम में भी चार विकल्प दिए जाएंगे, तो पांचवे का क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? समसामाजिक, क्या है, सामाजिक, समसामाजिक व्यवस्था व दृष्टिकोण, ये आपको याद रखना है। क्या है, जो अन्यथा सक्षम वर्ग की विषमता एवं बहिष्कार का है, इनमें से आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर, ये आपको याद रखना है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। सारा जो क्वेश्चंस रहेगा ये सारे आपकी बुक से रिलेटेड होंगे, जो किताब है आपका उन्हीं से रिलेटेड है, बाहरी क्वेश्चन कोई भी नहीं रहेगा। छः नंबर प्रश्न है, क्षेत्रवाद के प्रबल होने का कारण है। जो क्षेत्रवाद है इनमें जो प्रबल होने का कारण है बेसिकली इनमें से आपका क्या हो जाएगा, उपयुक्त क्या हो जाएगा, सभी हो जाएंगे, यानी भाषाई प्रेम भी हो जाएगा आपका, और असंतुलित आर्थिक विकास भी हो जाएगा, और सामाजिक अन्याय और पिछड़ापन भी हो जाएगा, जो क्षेत्रवाद के प्रबल होने का कारण है। सातवां प्रश्न देखिए, प्रभु जात की अवधारणा किसने दी है? बहुत ही आसान प्रश्न है और ये बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। जो प्रभु जात की अवधारणा किसने दी है ये आपको बताना है। तो इनमें से आपका क्या हो जाएगा, एम एन श्रीनिवास हो जाएंगे इसके राइट आंसर, ये आपको याद रखना है।
देखिए काफ़ी स्टूडेंट को सारे क्वेश्चंस पता रहते हैं, सारे क्वेश्चंस क्या होते हैं काफ़ी स्टूडेंट को पता रहते हैं, और पता रहते हैं तो सारे क्वेश्चंस का आंसर देना आसान हो जाता है उनके लिए। उसके बाद में देखिए आठवां प्रश्न क्या है, भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधित किया है, यानी जो भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है ये किससे संबंधित है? का आपका हो जाएगा केंद्रीय शासन व्यवस्था से, या खा राज्य शासन व्यवस्था से, या गा पंचायती राज व्यवस्था से, या घा इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इनमें से आठवां प्रश्न है, इनमें से आपका गा हो जाएगा पंचायती राज व्यवस्था हो जाएगा राइट आंसर। कितने नंबर का? आठ नंबर प्रश्न का। उसके बाद में देखिए नाइन्थ नंबर प्रश्न क्या दिया हुआ है, देखिए आर्थिक वस्तुओं के उत्पादन एवं सेवाओं में अमानवीय शक्ति के क्या है अधिकाधिक प्रयोग से संबंधित प्रक्रिया है। क्वेश्चंस को आप पढ़ लीजिएगा, नाइन्थ नंबर प्रश्न है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं क्योंकि आपके लिए समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए जो नाइन्थ नंबर प्रश्न है इनमें से आपका खा हो जाएगा औद्योगिकरण हो जाएगा नाइन्थ नंबर प्रश्न का सही उत्तर। दस नंबर प्रश्न देखिए और हमारा आखिरी बहुविकल्पीय प्रश्न है जो कि एक एक नंबर का दस क्वेश्चंस रहते हैं। तो इनमें से जो, जो दसवां प्रश्न है कि सामाजिक आंदोलन की विशेषता है, कितनी विशेषता है जो सामाजिक आंदोलन की है, इनमें से आपका ये संगठित होते हैं। याद रखिएगा जो सामाजिक आंदोलन की विशेषता है ये बेसिकली क्या होते हैं, संगठित होते हैं। तो ये हमारे दस प्रश्न थे, ये आपको याद रखना है।
देखिए अब आपके स्क्रीन पर आ चुका है समाजशास्त्र का, जो कि सौ नंबर के पूर्णांक के हिसाब से अति लघु उत्तरीय प्रश्न आ चुका है और ये भी आपका तीन नंबर का प्रश्न पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में। चलिए देखते हैं ये भी कितने प्रश्न है। तो ये शायद आपका कितने प्रश्न है, दस प्रश्न है, तीन तीन नंबर का है, तीस नंबर इसमें भी आपका फिक्स हो जाएगा। अति लघु उत्तरीय का है तो मैं दिखा दूँ आपका अति लघु उत्तरीय का प्रत्येक जो प्रश्न होता है तीन नंबर का होता है, पच्चीस शब्दों में इसका आंसर आपको देना होगा आई थिंक. तो देखिए क्या है प्रश्न नंबर ग्यारह क्या पूछा गया है, उपनिवेशवाद क्या है। क्या है जो उपनिवेशवाद है बेसिकली ये क्या है ये आपको बताना है। तो मैं बता दूं इसका भी आंसर काफ़ी लोग जानते होंगे, यदि आपने समाजशास्त्र ग्यारह में पढ़ा होगा, बारह में जो आप पहुंचे हैं अब इंटरमीडिएट में, यदि आपने क्लास ट्वेल्व ग्यारह में पढ़ा होगा, सब उपनिवेशवाद के बारे में काफ़ी बताया गया था। तो उपनिवेशवाद का अर्थ क्या है, देखिए उपनिवेशवाद का तात्पर्य उन सभी क्षेत्रों से होता है जो किसी विदेशी सत्ता द्वारा शासित होते हैं तथा जिनके निवासियों को किसी तरह के राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं होते। उपनिवेशवाद का संबंध किसी राज्य पर विदेशी सत्ता का अधिकार होना है। उपनिवेशवाद का आपने अर्थ समझ लिया, यदि आपने हमारी वाणी यानी हमारे जो हमने बोला है यदि आपने सुना होगा तो उपनिवेशवाद का आपको अर्थ मालूम हो गया होगा। तो ग्यारह नंबर जो प्रश्न था हमारा इसके ये क्लियर हो चुका है कि उपनिवेशवाद किसे कहते हैं। तीन नंबर आपको मिल जाएगा, यानी पच्चीस शब्दों में मिनिमम आपको देना होता है, तीन नंबर का प्रश्न है, आप दे ले जाएंगे, कोई बात नहीं। उसके बाद में देखिए क्या है हमारा बारह नंबर प्रश्न, लिंग अनुपात को स्पष्ट कीजिए। क्या है जो लिंग अनुपात है इसका परिभाषा भी पूछा जा सकता है, सूत्र भी पूछा जा सकता है, तो खासकर ये ज्योग्राफी में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है जो भूगोल होता है।
तो यहाँ पर लिंग अनुपात को स्पष्ट करने की बात हो रही तो मैं बता दूँ, जनसंख्या में क्या है, जनसंख्या में स्त्रियों और पुरुषों की संख्या के अनुपात को लिंग अनुपात कहा जाता है, या इस प्रकार से भी आपका सूत्र हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर सूत्र होता है। सूत्र लगाना भी हमने जियोग्राफी में बता दिया है कि लिंग अनुपात कैसे मापा जाता है। बाई आप Shivam Study Knowledge चैनल पर लगा देंगे, कोई भी आप वीडियो सर्च कर रहे हैं, बाई Shivam Study Knowledge लिख दीजिए, आपको सभी प्रकार की वीडियोज मिल जाएगी हमारे चैनल पर। तो ये भी हमारा हो चुका है। उसके बाद में देखिए तेरह नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, ये देखिए, जनसंख्या विस्फोट का अर्थ बताइए। जो जनसंख्या विस्फोट है इसका आपको अर्थ बताना है, ये भी आपका तीन नंबर का प्रश्न है। तो बता क्या है, देखिए, किसी देश की जनसंख्या की मृत्यु दर में कमी होती, बाल मृत्यु दर में कमी होती है, लेकिन जन्म दर और जीवन प्रत्याशा में वृद्धि होती है, तो इन सब संयुक्त प्रभाव के कारण जनसंख्या में क्या है, तेजी वृद्धि होती है। जनसंख्या विस्फोट कहलाता है। जब ये जो कारण है क्या होती है, जब देश में जनसंख्या और मृत्यु दर में कमी होने लगती है, क्या है, जो मृत्यु दर है यानी मृत्यु नहीं होती उसमें कमी होने लगती है, और बाल मृत्यु दर भी भी, भी कमी होती लगी, इसे जब क्या है जन्म दर और जीवन बाल प्रत्याशा में वृद्धि होती है, तो इन सब संयुक्त प्रभाव के कारण जो जनसंख्या में तेजी से वृद्धि आती है, इसी को क्या कहते हैं, जनसंख्या विस्फोट कहते हैं, या जनसंख्या वृद्धि कहलाती है, जनसंख्या विस्फोट कहलाता है। तीन नंबर का प्रश्न था, इसको हमने बता दिया, I hope कि आपको समझ में आ चुका होगा। उसके बाद में देखिए चौदह नंबर प्रश्न क्या है, जनजातियों की अर्जित विशेषताओं का आधार है। क्या है, जो जनजातियां हैं इसके जो अर्जित विशेषताएं होने का जो आधार है वो क्या है। तीन तीन नंबर का प्रश्न है हमारा स्टूडेंट सजेशन है कि आप इन सभी प्रश्नों का आप मत छोड़िएगा, क्योंकि ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा तैयार कर लीजिएगा। यानी जो एन सी ई आर टी का बुक है आपको सारा प्रश्न आपको मिल जाएगा, आप उस तरह से भी तैयार कर सकते हैं। और जो इम्पोर्टेंट हो आपकी बुक के पीछे भी तीन Model Paper दिए होते हैं, यदि आप उसको ही सॉल्व कर देते हैं तो तीस से चालीस नंबर उससे भी मिल जाता है, तीस से चालीस नंबर इसको भी मिल जाता है, तो टोटली आपका साठ से सत्तर नंबर मिल जाता है। तीस नंबर आप इजीली अपने अनुसार कर सकते हैं, तो टोटली जो सौ नंबर का पूर्णांक है वो कंप्लीट हो जाता है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर चौदह नंबर जो प्रश्न है इसकी बात हो रही है, तो इसका आंसर देखिए क्या है, आमदनी के आधार पर वर्गीकरण, दूसरा आपका संस्कृतिकरण के आधार पर वर्गीकरण। तो कुछ आपके हेडिंग के पॉइंट के थ्रू ही आपका चौदह नंबर प्रश्न का आंसर आपको देना होगा। तो जब आप पॉइंट अनुसार देते हैं कॉपी में जब आंसर, तो काफ़ी अच्छा लगता है, एग्जामिनर को भी पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होती है और आपको भी पढ़ने में दिक्कत नहीं होगी जब आप लिखेंगे। तो क्या है हमारा जो चौदह नंबर प्रश्न, इसका उत्तर हमने बता दिया। उसके बाद में देखिए क्या है, यहाँ पर जनजातियों की बात हो रही है तो इसकी परिभाषा सुन लीजिए कि जनजाति वो मानव समुदाय है जो एक अलग निश्चित भूभाग में निवास करती है। क्या है, जो जनजाति है ये एक ऐसा मानव समुदाय है जिसमें अलग जो निश्चित भूभाग के निवास है वो निवास करते हैं, इसी को हम जनजाति कहते हैं। विशेषताएं हमने बता दी कि आमदनी के आधार पर वर्गीकरण, संस्कृतिकरण के आधार पर वर्गीकरण। तो ये आपको इसका आंसर मिल गया चौदह नंबर प्रश्न का। उसके बाद में देखिए पंद्रह नंबर स्क्रीन पर प्रश्न क्या पूछा गया है, ये देखिए, तीन तीन नंबर का प्रश्न है, काफ़ी ज़्यादा आसान है, इसको आप कर ले जाएंगे। तो यहाँ पर बात हो रही है सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की है, यानी जो सत्यशोधक समाज है इसकी जो बेसिकली स्थापना है ये किसने की है ये बता रहा है। तो इसका आंसर सुन लीजिए, ज्योतिराव गोविंद राव। क्या है? ज्योतिराव गोविंद राव फूले अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्यशोधक समाज की क्या है की थी, स्थापना की थी। ये आपको पता चल गया। लेकिन ये आपका तीन नंबर यानी अति लघु उत्तरीय का प्रश्न है, तो इसमें थोड़ा आपको आगे ऐड करके लिखना पड़ेगा, पूरा डिटेल में इसका आंसर देना होगा। लेकिन हमने सत्यशोधक समाज की स्थापना कितने सन में हुई थी, किसने की थी, ये हमने बता दिया है, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में बात क्या हो रही है, क्षेत्रवाद क्या है, इसको बढ़ावा देने के दो कारण बताइए। तो देखिए क्षेत्रवाद का परिभाषा बता देते हैं। क्षेत्रवाद एक क्या है, क्षेत्रवाद एक विशेष क्षेत्रीय पहचान के लिए प्रतिबद्ध विचारधारा है जो भौगोलिक क्षेत्र के अलावा भाषा, सजातीय क्या है, सजातीयता आदि अन्य विशेषताएं पर आधारित है। ये आपको क्षेत्रवाद का परिभाषा हो गया। यहाँ पर इसके बढ़ावा देने के दो कारण हैं, दो कारण आपको पता होने चाहिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको दो कारण पता होने चाहिए। तो दो कारण भी आप लिख सकते हैं, आपके बुक में इसका आंसर मिल जाएगा। उसके बाद में देखिए जो संस्कृतिकरण की परिभाषित कीजिए, ये जो आपका एम एल श्रीनिवास जी है, इन्हीं के आधार पर ये आपका संस्कृतिकरण है, इसका भी आंसर आपको बुक में मिल जाएगा, इसको भी आप तैयार कर सकते हैं। तीन तीन नंबर का है, दस क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लीजिएगा। हरित क्रांति के दो नकारात्मक प्रभाव बताइए, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है, नागरिक शास्त्र की कॉपी किस प्रकार से लिखते हैं, तो उनमें हमने एक प्रश्न जो था आपका लघु उत्तरीय का, उसमें हमने बताया कि हरित क्रांति क्या है, हरित क्रांति के दो नकारात्मक और दो सकारात्मक प्रभाव, तो उसको भी आप देख सकते हैं, नहीं तो आपकी बुक में मिल जाएगा, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, औद्योगिक समाज की प्रमुख विशेषताएं बताइए, यानी जो औद्योगिक समाज है इसकी आपकी प्रमुख विशेषताएं बताना है। तीन नंबर का प्रश्न है, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में बीस नंबर प्रश्न देखिए, वर्ग आधारित आंदोलन से आप क्या समझते हैं, क्या जो वर्ग आधारित आंदोलन है इससे आप क्या समझते हैं, तीन नंबर का प्रश्न है, इसका भी आंसर आपको बुक में देखने को मिल जाएगा। वर्ग जाति ये सब भी आ जाता है, उसके बाद में वर्ग और जाति में डिफरेंस भी आता है, इसमें दोनों में अंतर बताना रहता है। तो ये सारा क्वेश्चन जो है आपको किताब में मिल जाएगा, जो आपका एनसीईआरटी का बुक होगा। चलिए देखते हैं हमारा अब अगला प्रश्न क्या आता है। अब देखिए हमारा अगला प्रश्न आ चुका है लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि छः नंबर का प्रत्येक प्रश्न है, डायरेक्ट ये पूछ लिया गया है, छः क्वेश्चन ये भी पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम में। तो 21 नंबर प्रश्न क्या है देखिए, भारत की जनजातियों की समस्या पर प्रकाश डालिए। जो भारत की जनजातियां हैं इनकी एक समस्याओं पर आपको प्रकाश डालना है। उसके बाद में 22 नंबर क्या है, जातीय विषमता को दूर करने के लिए अपनाई गई नीतियों का वर्णन कीजिए। जो जातीय विषमता है इसको जो दूर करने के लिए जो अपनाई गई नीतियां हैं इसको आपको वर्णन करना है। छः नंबर का प्रश्न है, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद में देखिए क्या है, हमारा दूसरा क्या आ जाता है, संप्रदायवाद का अर्थ तथा प्रमुख कारण बताइए। जो तेईस नंबर प्रश्न है, संप्रदायवाद किसे कहते हैं, इसके प्रमुख कारण कौन है, ये भी आपको बताना है। उसके बाद में चौबीस नंबर प्रश्न है, प्रभु जाति से आप क्या समझते हैं, जो कि एम एन श्रीनिवास के अनुसार है, इसका भी हमने ऑप्शन दे दिया है, यदि आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो भी आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। हमारा इस समय सीरीज चल रहा है कि हमने बताया कि किस प्रकार से आपका सेक्शन ए का सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो, चाहे बहुविकल्पीय हो, अति लघु उत्तरीय हो, लघु उत्तरीय हो, विस्तृत उत्तरीय हो, तो सेक्शन ए का भी बता दिया, सेक्शन बी के भी हमने सभी बहुविकल्पीय, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय को बताया है। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो जाइए वीडियो चेकआउट कीजिए हमारे चैनल पर। उसके बाद में क्या है, पच्चीस नंबर प्रश्न, पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बानवे की विशेषताओं पर एक महत्व प्रकाश डालिए या एवं महत्व प्रकाश डालिए या महत्व बताइए। तो ये आपका पच्चीस नंबर प्रश्न, इसको आप तैयार कर लीजिएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न क्या है, भूमंडलीकरण तथा उदारीकरण में किस प्रकार की भारतीय उद्योगों को प्रभावित किया जाता है, इसका भी आपको उत्तर देना है। छह नंबर का प्रश्न है, सटीक क्वेश्चन है क्योंकि इसका जो आंसर है आपको बुक में जो हमने एक वीडियो बनाया है, यदि आपने कॉपी वाला वीडियो आप प्लीज़ जरूर देखिएगा, उससे आपको ज़्यादा हेल्प मिलेगा कि बोर्ड एग्जाम में पॉइंट वाइज किस प्रकार से आंसर देते हैं, किस प्रकार से एग्जामिनर के साथ में जो कॉपी है किस प्रकार से लिखते हैं, काफ़ी जो है एग्जामिनर जो काफ़ी अच्छे मार्क्स दे सके उस सब्जेक्ट पर, तो वो वीडियो भी आप प्लीज़ चेकआउट कीजिएगा। अब हमारा आ चुका है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जो कि आठ आठ नंबर का पूछा जाता है प्रश्न, और ये क्या है, तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो भी अथवा लगाकर। जैसे कि सत्ताईस नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, परियोजना कार्य का आयोजन, ब्रैकेट में आपका चरण स्पष्ट समझाइए, अथवा लगाकर नीचे आपका पूछा गया है सामाजिक शोध की सर्वेक्षण पद्धति की विवेचना कीजिए। तो दोनों में से जो भी आपको बेटर लगे वो कर सकते हैं, नहीं तो अट्ठाईस नंबर प्रश्न में पूछा गया है भूमि सुधार के परिणामों की विवेचना कीजिए। ढाई सौ शब्दों में इसका आंसर देना होगा जो प्रत्येक प्रश्न आपका होता है। अथवा लगकर पूछा गया है चाहे स्वतंत्रता के बाद भारत के ग्रामीण समाज में परिवर्तन क्या है, इसको भी आप स्पष्ट कर सकते हैं। उसके बाद में देखिए उनतीस नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, महिलाओं के आंदोलन की समीक्षा कीजिए, नहीं तो अथवा लगकर पूछा गया है सामाजिक आंदोलनों को परिभाषित करते हुए प्रकारों का चर्चा कीजिए। आठ नंबर का प्रश्न है, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा। तो टोटली आपका जो दीर्घ उत्तरीय का प्रश्न होता है जो कि आठ नंबर का पूछा जाता है और ये तीन क्वेश्चन होता है, तीनों में आपका अथवा लगा होता है, छह क्वेश्चन होते हैं। तो जो भी आपको अच्छा लगा अथवा वाला लगता है तो वो भी आप कर सकते हैं, नहीं तो आप दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी कर सकते हैं। तो टोटली ये जो सारा क्वेश्चन है अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और विस्तृत और दीर्घ उत्तरीय, यदि आप कहेंगे तो हम इस पर एक वीडियो बनाएंगे जो कि प्रश्न सहित उत्तर रहेगा। तो यदि आप कहेंगे तो जल्द वो वीडियो आएगा, बस आप कमेंट कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, नहीं तो हमने सारा Model Paper आपको सॉल्व करके बता दिया है कि किस प्रकार से आंसर देना है। कॉपी लिखना के तरीका भी हमने बताया कि वो वीडियो भी आप जाकर प्लीज़ चेकआउट कर सकते हैं, जियोग्राफी का नहीं तो नागरिक शास्त्र का।
तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जितने भी स्टूडेंट इस बार पेपर देने वाले हैं, इन सारे क्वेश्चन को आप तैयार कर लीजिएगा। आपकी बुक में भी काफ़ी ज़्यादा मॉडल पेपर दिए होते हैं तो उसको भी आप तैयार कर लीजिए। उससे आपसे एक पेपर की स्ट्रैटेजी पर चल चल जाती है कि किस प्रकार से बोर्ड एग्जाम में आपका पेपर आएगा, किस प्रकार से आपको क्वेश्चन को समझना रहेगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।